प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि आकांक्षी जिले देश की प्रगति के रास्ते में आने वाली बाधाओं को दूर करते हुए इतिहास रच रहे हैं। उन्होंने आज इन जिलों के जिलाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद करते हुए कहा कि ये जिले अपने प्रयासों से देश के विकास को गति दे रहे हैं। आकांक्षी जिलों में हुई प्रगति प्रशासन और जनता के बीच जुड़ाव से ही संभव हो पाई है। इसके लिए प्रौद्योगिकी और नवाचार बेहद अहम है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पिछले चार वर्षों के दौरान सभी आकांक्षी जिलों में जनधन खातों की संख्या में पाँच गुना तक वृद्धि हुई है। इन जिलों के प्रत्येक गाँव में हर घर में शौचालय और बिजली की सुविधा पहुँच चुकी है।
कि लोग अपनी आकांक्षाओं के लिए दिन रात परिश्रम करते हैं और कुछ मात्रा में उन्हें पूरा भी करते हैं। लेकिन जब दूसरों की आकांक्षाएँ अपनी आकांक्षाएँ बन जाए, जब दूसरों के सपनों को पूरा करना अपनी सफलता का पैमाना बन जाए, तो फिर वो कर्तव्य पथ इतिहास रचता है। आज हम देश के एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स, आकांक्षी जिलों में यही इतिहास बनते हुए देख रहे हैं। मुझे याद है 2018 में ये अभियान शुरू हुआ था तो मैंने कहा था कि जो इलाके दशकों से विकास से वंचित हैं, उनमें लोगों की सेवा करने का अवसर ये अपने आप में बहुत बड़ा सौभाग्य है। मुझे खुशी है कि आज जब देश अपनी आजादी का अमृत महोत्सव मना रहा है, तो आप इस अभियान की अनेकों उपलब्धियों के साथ आज यहाँ उपस्थित हैं। मैं आप सभी को आपकी सफलता के लिए बधाई देता हूँ, आपके नए लक्ष्यों के लिए शुभकामनाएँ देता हूँ।
और इस बैठक में प्रधानमंत्री इन जिलों में सरकारी योजनाओं और कार्यक्रमों के कार्यान्वयन की प्रगति और वर्तमान स्थिति तक के बारे में जानकारी ले रहे हैं। इससे जिलों में प्रगति की समीक्षा करने और उन चुनौतियों का पता लगाने में मदद मिलेगी जिनका वे सामना कर रहे हैं। इसका उद्देश्य सभी पक्षों के साथ जिलों में विभिन्न विभागों द्वारा मिशन मोड पर विभिन्न योजनाओं के लिए किए जा रहे कार्यों की समीक्षा करना और उनकी प्रतिक्रिया जानना है।